नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज हम बात करेंगे new baleno की, जो इसी महीने लॉन्च होने वाली है। इसकी सारी डिटेल मैं आपको जो है वो बताता हूँ और टू द पॉइंट अपन बात करेंगे सीधा। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे, कंटेंट अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सबसे पहले बुकिंग की बात करें तो एक फरवरी से काफ़ी डीलर्स ने बुकिंग स्टार्ट कर दी है। नेक्सा की ऑफिशियल साइट पे नहीं है पर डीलर्स बुकिंग ले रहे हैं। सेकंड चीज़ हम बात करते हैं इसके लॉन्च डेट की, तो इसकी लॉन्च डेट है 20 से 22 के आसपास ये लॉन्च होने वाली है। और इसके इंजन की बात कर लो तो फिलहाल ये petrol में आएगा, डीजल तो कोई सवाल ही नहीं बनता। और जो सीएनजी है वो शायद अपकमिंग फ्यूचर में बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है। फिर बात करते हैं इसके डायमेंशन की, तो डायमेंशन 3995 mm वाला जो लेंथ है वही रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। फिर फ्रंट से बात करूँ तो इसका बम्पर, ग्रिल, हेडलाइट काफ़ी आपको यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं जो है ना पुरानी वाली है और ये नई वाली लुक्स में। टेल लैम्प्स भी आपको देखने को चेंज मिलेगा, पीछे का बम्पर भी काफ़ी चेंज आपको देखने को मिल जाएंगे। इंटीरियर की बात करूँ तो आपको डैशबोर्ड और एसी वेंट्स काफ़ी अलग से हाईलाइट हो जाएंगे और ये इसको एक मॉडर्न लुक देते हैं। हालांकि है ना पुरानी वाली का लुक भी इतना ख़राब नहीं था, वो भी इंटीरियर अच्छा था, पर अभी टाइम के साथ चेंज करना पड़ता है। जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो आपको इसमें 9 इंच का टच स्क्रीन मिल जाएगा। स्टीयरिंग व्हील इसमें फ्लैट बॉटम आ सकता है जो कि काफ़ी जगह स्पाई हुआ है। और साथ में पेडल शिफ्टर भी अगर आपको सीवीटी मिल रहा है इसमें तो उसमें पेडल शिफ्टर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। हाँ, एक खास बात सेफ्टी का, क्योंकि कंपनी चाहती है जो टिन कैन का टैग है वो अपने पे से हटाना चाहती है, तो कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश है कि इसमें छः एयरबैग दे सकती है और ये फाइव स्टार स्कोर करे, ऐसा इन्होंने पहले भी कह चुके हैं। प्राइस की बात करें तो अभी जो प्राइसिंग है एक्स शोरूम उससे ये चालीस से सत्तर हज़ार इसके सारे वेरिएंट महंगे हो सकते हैं। फिर इसके डिटेल है ना लीक हुई है, उसमें चार कलर आप देख सकते हैं, स्प्लेंडिड सिल्वर, ग्रेनुलर ग्रे और ओपुलेंट रेड और सेलेस्टियल ब्लू। वाइट का भी है ना कंफर्म नहीं है, पर वो एवरग्रीन कलर है, वो भी शायद होगा ही होगा। वेटिंग पीरियड कितना रहेगा ये तो लॉन्च के बाद ही पता चलेगा कौन से मॉडल में कितना वेटिंग पीरियड है। और जय हिंद दोस्तों।